आप आई एस प्रेलेम श्पेशल डेली करेंट अफेर न्यूस डिसकुशन में आपका स्वागत है हम हर दिन कुछ महत्तपुन सोर्सेज जैसे दहिंदू, मेंट, पी आईबी, इंडियन एक्स्प्रेस, बिजन स्टैंडर्ड, राच्चे सभार टीबी, इत्यादी से IAS या PCS में पूछे जा सकने वाले करेंट अफेर के टॉपिक लेकर आते हैं, आपके साथ MCQ के रूप में उसे डिसकुशन करते हैं ये जुलाई महीने का हमारा दूसरा डिसकुशन वीडियो है, चलिए हम आज का अपना डिसकुशन सुरू करते हैं हमारे डिसकुशन का पहला प्रस्ण क्या कहता है, प्रधान मंत्री वाया वंदना योजना के बारे में निमलिखित में से कौन सा कथन सही है तीन कथन दिये गए हैं, आपको सही कथन की पहचान करनी है आप हमारे इस डिसकुशन को GS Paper 2 के Government Scheme, Policy, Welfare and Social Issue से जोड़ कर देख सकते हैं हम एक-एक कथन को देखते हैं और उसके साथ हम इस बात को जाज करेंगे कि वो सही है या फिर गलत है इसी के बीच इससे महत्तपुन जुडिवी जानकारियों को हम आपको बताएंगे उन सारी जानकारियों को आपको याद करना है यदि हम बात करें पहले कथन का तो यहां कहता है यह विशेईस रूप से वरिष्ट नागरिकों के लिए यानि साथ साल और उससे अधीक की पेंसन योजना है फ्रेंड्स आप याद रख ले प्रधान मंत्री वाया वंदना योजना जिसे 2014-15 में सुरू किया गया था यह मुख्य रूप से जिनकी उम्र साथ साल हो चुकी है या फिर उससे अधीक के लोग हैं वही इस योजना के अंतरगत लाब उठा सकते हैं इस योजना के अंतरगत यदि कोई वेक्ती पैसे जमा कराता है तो उसको प्रती वर्स 8 दसमलो 3 0 प्रतिशत के हिसाब से रिटर्न दिया जाएगा और यह दि वो कम से कम 10 साल के लिए पैसे जमा कराता है तो फिक्स 8 प्रतिशत रिटर्न दिये जाने का वादा किया गया था तो आप पहले कथन क्या समझें कि इससे कौन सी कौन सी जुड़ी विज़ानकारी थी नियुनतम सीमा तै की गई है अधिक्तम सीमा तै नहीं की गई है इस योजना में सामिल होने के लिए नियुनतम सीमा 60 वर्स है हर साल 8.30 के हिसाब से रिटर्न दिया जाएगा यदि कोई विक्ति मैक्सिमम 10 साल के लिए पैसे जमा कराता है तो उसे 8 प्रतिशत का फिक्स रिटर्न दिया जाएगा तो इसे आप याद रखेंगे दूसरा कतन क्या गहता है योजना पूरी तरह से LIC द्वारा संचालित की जाएगी ये भी बिल्कुल सही है प्रधानमंत्री वाया बंदना योजना को क्रियानवीत करने की जिम्मेदारी किसे दी गई है LIC को दी गई है तो आप ये याद रखेंगे तीसरा कतन कहता है पेंसनर को पेंसन का भुगतान पोलिसी की खरीद के समय पेंसनर द्वारा तै की गई समय अवधी के अनुसार की जाएगी बिल्कुल सही है जैसे मैंने आपको बताया कि मैकसिमम अवधी तो 10 साल है लेकिन कोई व्यक्ति चाहता है 3 साल, 2 साल, 5 साल के लि वो किस आधार से पेंसन प्राप्त करना चाहता है उसको भी तै करने की अनुमती देगे है वो चाहता है तो प्रती 6 महीना पेंसन प्राप्त करने की अवधी को चुन सकता है प्रती वर्स या फिर 3 महीने में या फिर मासिक आधार पर वो जिस प्रकार से पेंसन प्राप्त क करना चाहता है इस योजना के अंतरकत पैसा जमा कराने के बाद वो बिक्ति प्राप्त कर सकता है तो इस बात की भी छूट दी गई है तो इस कोस्चन के हिसाब से देखें तो आंसर क्या होगा option D क्यूंकि पहला दूसरा और तीसरा सारा का सारा जो है वो सही है जैसे मैंने प्डाउन के दौर में पैसे जमा कराने के लिए आकरशित करने की बात कही जा रही है ताकि भारत सरकार को कहीं से तो पैसा प्राप्त हो तो इसलिए ये न्यूज में आया था इससे जुड़ी भी कुछ महत्तपुन बाते हैं जिसे आपको ध्यान रखना है इसका पहला संस करन 2014.00 में सुरू किया चया था कु wire양 वार्श अंठी से मृत्यताप्स ज़क्तर स wise 10 वर्ष आट पर्दिशत और प्रती वर्ष के हिसापसे ध्याय जया था आट इसवारतिशत के हिसापसे रिटरन देकी बात इस योजना प्राप्त करना है वो वहक्तित आ करेगा कि उसे प्रतिमाह पेंसन प्राप्त करना है तीमाही आधार पर अर्धवार्शिक आधार पर या फिर वार्शिक आधार पर ये सारी बातों को आप याद रखेंगे एक अन्य बात यदि कोई विक्ति इसी योजना के अंतरगत सामिल होता है और वो तैस सीमा करता है कि वो दस साल के लिए इस योजना के अंतरगत रहेगा लेकिन वो साथ साल में ही इससे बाहर आना चाहता है तो उसे 100% पैसा जो उसने जमा कराया था उसको नहीं दिया जाएगा उसका मात्र 98 प्रतिशत पैसा उसे वापिस की जाएगी दो प्रतिशत भारस सरकार के द्वारा रख लिया जाएगा इस योजना के अंतरगत सेवा कर और GST नहीं लगता है इस बात को भी आप ध्यान रखेंगे तो फ्रेंड से कुछ महत्यपन बातें थी प्रधान मंत्री वाया वंदना योजना से सम्बंदित इन सतारी बातों को आप याद रखें हमारा डिसकसन का दूसरा प्रशन क्या काता है खोलूंग चू परियोजना एक पहली सवयुक्त जल विद्युत परियोजना है जिसके बीच यहां किसके बीच हस्ताक्षित किये गया है यहां पर आपको भारत और दूसरे तरफ चार देशों के नाम दिये गये हैं आपको बताना है खोलूंग चू परियोजना किसके द्वारा किन दोनों दो देशों के बीच इसे हस्ताक्षित किया गया है फ्रेंड्स आप हमारे इस डिसकसन को जी एस पेपर 2 के भारत और इसके पडोसी देश साथ ही अंतराश्य संबंद से जोड़ कर देख सकते हैं यदि हम बात करें खोलूंग चू परियोजना का तो इसे भारत और भूटान के बीच हस्ताक्षित किया गया है भारत सरकार के द्वारा कहा गया था कि 2020 तक ये वादा किया गया था 2008 में कि 2020 तक 10,000 मेगावोट का बिजली चमता बनाने की चमता वाले परियोजनाएं इस्थापित की जाएंगी कहाँ पर भूटान में इसी के अंतरगत अब भारत लगभग लगभग अपनी लख्ष को प्राप्त करने की ओर बढ़ चुका है और इस योजना को अनुमती दे दिये है एक अन्य महत्तपुन बाद जो इससे जुड़ी हुई है वो ये कि आज से पहले तक मतलब इस योजना से पहले तक जितनी भ भुटान में योजनाय संचालित की जाती थी वो पूर्ण रूप से भारत सरकार द्वारा विद्पोशित होती थी लेकिन ये पहली ऐसे पर योजना है जिसमें भारत सरकार और भुटान के सरकार 50-50 प्रतिशत का पैसा निवेश करेगी ये भी आप याद रखेंगे जुडा हुआ है आपको बताना है कि इन में से चार में से किस छेतर के साथ भारत दंड सहीता यानि की IPC की धारा 497 जुडा हुआ है फ्रेंड्स आप हमारे इस डिसकसन को GS Prelims, GS Mains के Roll of Judiciary से जोड़कर देख सकते हैं यदि हम बात करें फ्रेंड्स भारत दंड सहीता की धा 497 का तो यह व्याभी चार यानि की एडल्टी से जुड़ा हुआ है एडल्टी क्या होता है मान लेते हैं कि कोई वेक्ती है यह husband है इन दोनों ने आपस में साधी किया इसलिए husband wife है अगर यह wife किसी दूसरे मर्द के साथ सामुहिक मतलब सारेरिक संबंध बनाती है यह कोई म तो इस मामले में जो तीसरा वेक्ती है उसको दोसी माना जाता था, उस पर चार्ज लगाये जाते थे, बालातकार के आरोप लगाकर इसको सजा दी जाती थी, लेकिन महिला को यहाँ पर अबला नारी माना जाता था, उसको कोई सजा नहीं दी जाती थी, इसी के अंतरगत एक अन्य बाद जो husband होता है यदि वो किसी ऐसी महीला के साथ जो विद्वा हो चुकी है जिसका साधी नहीं हुआ है या फिर कोई दूसरी महीला के साथ संबंद बनाता है तो इस पर किसी भी प्रकार का कोई चार्ज नहीं लगाया जाता था तो ये मामला जो है उसे adultery कहा जाता ह है अब क्या किया गया है भारत सरकार के सुप्रीम कोट के द्वारा 497 को हटा दिया गया खतम कर दिया गया क्यों क्योंकि इसमें तीनों को ही दोसी मानने से इंकार कर दिया गया किस आधार पर अनुछेद 21 अनुछेद 14 और अनुछेद 15 के आधार पर इसे हटा दिया गया तो आपको इसके बारे में सिर्फ यही जानना है एडल्टरी क्या है आपने समझ लिया अब आपको क्या जानना है कि धारा 497 किस से जुड़ा हुआ है पूछा जाएगा तो यही ज्यादा चांस है यह एडल्टरी यानि कि हिंदी में इसका व्यभी 4 होता है इसे आप ध्यान हमारे सुप्रीम कोट ने बहुत सारी बाते कही है यहाँ पर वो लिखा गया है मैंने आसावन भाषा में आपको समझा दिया है आप इसे पीडियेफ जो हम उपलब्द कराते हैं उसके माध्यम से पढ़ लेंगे आपको आसानी हो जाएगी हमारे डिसकसन का चौथा प्रस् चार्ट शुरू किया गया है वो किस से जुड़ा हुआ है फ्रेंड्स आप हमारे इस डिसकसन को जीएस पेपर 2 के वेलफेर स्कीन से जोड़ कर देख सकते हैं यदि हम बात करें फ्रेंड्स आंधरा प्रदेश के द्वारा शुरू किये गे कार्यकरम का तो यह MSME सेक्टर क 1100 करोड रुपे खर्च करेंगी किस के छत्र में MSME के छत्र में क्यूंकि लोगडाउन के दोरान बहुत सारे जो छोटे यानि कि सुक्ष्म लगू और मध्यम उद्योग जो थे वो अभी धर्रे पे चड़े गये हैं उन सारे लोगों को सबको समस्या हो रही है क्यूंकि इन को संचालित करने में भी दिक्कत हो रहा है तो इन ही चीजों को ध्यान में रखकर आंधरा प्रदेश के सरकार के द्वारा री स्टार्ट कारिक्रम सुरू किया गया है एक अन्य बाद जो आपको याद रखना है कि खुद सरकार ही 360 प्रकार के समानों को MSME से खरी देगी तो आप हमारे इस डिसकसन को GSP परतीन के परियावरन जैवे विदेता या फिर इंडेंजर्ड स्पीसीज से जोड़कर देख सकते हैं यदि हम बात करें फ्रेंड्स दिये के दो करतनों में से पहले गथन का तो पहला गथन कहता है विदेसी जिवित प्रजात्यों की व्याख् सरकार के द्वारा कुछ नोटिफिकेशन जारी किये गए हैं जिसके अंतरगत विदेसी प्रजातियों के आयात निर्यात पर regulation और प्रतिबंद लगाने की बात कही गई है उसे के अंतरगत जो विदेसी प्रजाती की व्याख्या की गई है उसमें लिखा गया है कि केवल उन जानवरों के नामों को इसके अंतरगत सामिल किया जाएगा जो SIDES के परिशिष्ट एक, दो और तीन के अंतरगत आते हैं कहने का मतलब है कि जो SIDES की परिशिष्ट एक, दो और तीन है उसमें लिखा गया है कौन से कौन से जिव जो है वो प्रजाती है उनहीं को भारत सरक के द्वारा माना जाएगा, तो पहला कथन क्या है, बिलुकुल सही, दूसरा कथन क्या कहता है, One New arrowsson Evidentium 1972 द्वारा कवर की गई, परजातियों को सामिल नहीं किया जाएगा, ये भी सही है, क्योंकि भारत का ही यह कानून है वन यह जो संरक्षन अधिनियम लेकिन फिर भी विदेसी प्रजातियों को define करने के लिए भारत के कानून को ही नहीं माना जाएगा जबकि जो sites का convention है किसका convention है IUCN का IUCN का convention है जो 1975 में लागू हुई थी उसके आधार पर विदेसी प्रजातियों को परिभासित किया गया है भारत में जो अभी regulation जारी किया गया है उसके अनुसार यानि कि पहला और दूसरा दोनों कथन सही है option C इसका सही आंसर होगा तो आप इसे ध्यान रखेंगे इससे जुड़ी भी कुछ महत्तपन बातें हैं आप याद रखेंगे जैसे मैंने बताया कि परियावरन मंत्राले के वन्यजू प्रभाग के द्वारा कुछ दिशानिर्देश और नियमों को पेश किया गया है इसके धर एक अन्यबाद जिसे आपको ध्यान रखना है कि कोई भी बिदेशी प्रजाती है बिदेशी प्रजाती कहने का मतलब क्या कि कोई जीव है जो किसी विशेश छत्र में पाया जाता है मान के चलिए उत्तर प्रदेश में कोई विशेश प्रकार का प्रजाती पाया हो सकती है तो इसी चीज को regulate करने का जो अधिकार है वो परियावरन मंत्राले के अंतरगत वन्यजू प्रभाग को अब सोपा गया है पहले ऐसा नहीं था पहले विदेश मंत्राले के द्वारा इसे देखा जाता था मतलब आयात पुन बात आपको याद बता रहा था वो ये है कि इस योजना के अंतरगत जो भी विक्ती चाहे वो जानवरों का हो या थो पक्षियों का हो उनको ये दि एक राज्य से दूसरे राज्य लाता है ले जाता है तो उसको पहले जो संबंधित राज्य का वन्ने जिव वाडन है उसके पास पंजिकरन कराना होगा कि मैं एक विक्ती हूँ और मैं जानवरों का आयात निर्यात एक राज्य से दूसरे राज्य में करता हूँ जो वन्ने जिव विभाग के संबंधित अधिकारी होंगे उनको ये अधिकार दिया जाएगा कि वो इस प्रकार के जो आयात निर्यात या फिलेन दिन किया जा रहा है चाहे वो पौधों का यो जानवरों का उससे संबंधित गतिविधी की निग्रानी और निरिक्षन कर सकते हैं ये अधिकार दिया गया है किसको वनने जिव विभाग के अधिकारी को पंजीकरन कहा कराना है वाडन के पास और कोई भी अधिकारी जाकर इसकी जाज कर सकता है कि आप कैसे देखरेक कर रहे हैं मैंने जैसे बताया था फ्रेंट्स की पहले ऐसा था कि देखरेक करने का जो अधिकार था वो किसको दिया गया था मतलब वानिज्य मंत्रा लेके वानिज्य मंत्रा लेके विदेश ब्यापार महानी देश आले मैंने वहाँ पे विदेश मंत्रा लेका था ऐसा नि वानिज्य मंत्रा लेके विदेश ब्यापार जो है वो भारत इसका हस्ताक्षर करता है ये एक अंतराष्टिस समझोता है जिसे 1963 में IUCN की अगवाई में की जाती है ये एक ऐसा संगठन है ये एक ऐसा कन्वेंशन है जिसको सारजनिक नीजी गैर सरकारी संस्थान या फिर सरकार सब लोग मिलकर इस कानून को लागू करान न हो सके तो इस बात को आप ध्यान रखेंगे इससे जुड़े के कुछ और बात जो आपको पूछी जा सकती है वो ये कि इसे सबसे पहले कब लागू किया गया था तो 1975 में इसे मैंने पहले ही आपको बता दिया था 183 जो देश हैं वो इसके सदस्य हैं मुख्य उदे से य जानवर और पौधे होते हैं उनको अंतरास्टे अवाय धरूप से किये जाने वाले वेपार की वज़े से कोई नुकसान न हो तो आप सबसे महत्तपुन जो बाते हैं उनको याद रखेंगे इसका मुख्याले पूछा जा सकता है सुजलाइन के जनेवा में हैं तो ये भी आप याद रखेंगे कुछ मेसिलीनियस टोपिक हैं तो उनको भी आप देख लें सबसे पहले ये कि अभी बिजय दिवस का 75 वर्सगाठ मनाया गया है कहां पर मनाया गया है रूस में मनाया गया है तो ये भी आप याद रखेंगे और इसी दवरां भारत के जो रक्षा मंत हैं वो ये कि AK-203 Assault Rifle और का 226T Light Utility Helicopter ये अधीक मुल्य होने के कारण अभी चर्चा के दोर में बने हुए हम लोग AK-47 और आतंगवादी तो अभी तक यही है और दुनिया कहां पहुँच गी AK-203 तक पहुँच चुके हैं तो इन चीजों पर अभी फाइनल नहीं हो पा 2021 में भारत को मिलना सुरू हो जाएगा 2025 तक भारत को सारे के सारे S-400 दे दिये जाएंगे S-400 क्या है हम लोगों ने अपने पिछले discussion में इसको discuss किया है आप द्यान रखेंगे जो कुछ दिक्कतें आ रही हैं मतलब जो देरी हो रही है उसका कारण यह है कि भारत कर रहा है कि हमको जो आप हत्यार बेच रहे हैं साथ में हमको तकनीक भी दीजे ताकि हम एक बार हत्यार खरीदने के लिए खुद से इसी प्रकार का कुछ और develop कर पाएं तो यह भारत के दोरा कहा गया है इसलिए दिक्कत हो रही है मतलब समझोता अभी होना बाकी है ज्यादा कीमत लगा रहे हैं वो यह भी एक कारण है और भारत का कहना है कि कुछ हत्यार ऐसे होने चाहिए जिनको हम और आप दोनों मिलकर तयार करें जैसे ब्रामोस जो है उसको भारत और रूस दोनों मिलकर तयार किये हैं उसी प्रकार से भारत सरकार का कहना है कि कुछ और जो हत्यार होंगे उनको हम दोनों मिलकर तयार करते हैं तो इसी बात पर बाच विचार हो रही है इसलिए कुछ देरी हो रहा है इसी प्रकार से एक और बात जो security के हिसाब से हमारे syllabus में जो सुरक्षा दिया गया है GSP पर 3 के उसके हिसाब से आप जोड़ कर देख सकते हैं आपसे इसके हिसाब से सीधे सीधे तो पूछा जा सकता है कि राफियल जो है वो कहां से खरीद रहे हैं और ये क्या है तो राफियल याद रखेंगे कि मल्टी रोल लडाकू विमान है जिसमें इतनी छमता है कि वो परमानू हत्यार ले जाकर भी गिरा सकता है साथ ही ये एंटिसिप स्ट्राइक करने में भी सक्चम है फरवरी 2021 तक भारत को 18 राफियल यानि कि भारत के वायू सेना को सौप दिये जाएंगे अप्रेल 2022 तक 36 रा प्रेंटिम सब्ताह तक भारत को मिल जाएगा तो ये निउस में था आपको याद तो यही रखना है कि 2022 तक 36 मिलेंगे मतलब कितने खरीद रहे हैं हम 36 कब तक मिलेंगे 2022 तक कौन इसे बेच रहा है फ्रांस के द्वारा हम इसे खरीद रहे हैं फ्रांस की कौन से कंपनी ने इसे निर्मित किया है तो डेसोल्ट एवियेशन के द्वारा तो बस इतने ही बातों को आपको याद रखना है और तो खतम हो गया यह हमारा आज का डिसकुसन था फ्रेंड्स हम आज के अपने डिसकुसन को यही रोकते हैं आप हमारे साथ बने रहे हैं थैंक्यू